नमस्कार, मैं हूँ प्रवीण और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक का dailyroundup शो। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। कोविड 19 बंगाल में यूनियनों ने लॉकडाउन के दौरान घरेलू कामगारों के लिए सरकारी मदद की मांग की। महामारी संकट को संभालने में सरकार के लचर रवैये से हताश 115 सिविल सर्वेंट्स ने पीएम को लिखी चिट्ठी। कोरोना अपडेट, देश में पिछले 24 घंटों में 2.59 लाख नए मामले, 4209 मरीजों की मौत। और आखिर में युद्ध विराम की घोषणा के बाद गाजा में इजरायली हमले समाप्त, गाजावासियों का जीत का दावा। पश्चिम बंगाल में कोविड 19 लॉकडाउन की वजह से काम खो चुके घरेलू कामगारों के लिए सरकारी मदद की मांग करते हुए पश्चिम बंगाल घरेलू कामगार यूनियन ने पत्र लिखा है। यूनियन के कार्यवाहक अध्यक्ष इंद्रजीत घोष ने न्यूज़ क्लिक से बात करते हुए कहा कि अब सरकारों को घरेलू कामगारों की परेशानियों का गौर करना चाहिए। उन्होंने कहा, कम से कम छह हजार रुपए की वित्तीय सहायता के साथ-साथ उनके घर तक राशन उपलब्ध कराने की प्रस्तावित योजना को लागू किया जाना चाहिए, ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके कि इन लोगों के परिवार कुपोषण से पीड़ित नहीं हैं। उन्होंने दावा किया कि 15 मई को हावड़ा में वर्तमान स्थिति में बेरोजगारी के कारण हुए पारिवारिक विवाद के चलते एक घरेलू नौकर की आत्महत्या से मौत हो गई। संघ ने 20 मई को राज्य सरकार को लिखे पत्र में मांग की कि सभी बेरोजगार घरेलू कामगारों को उनके परिवार के लिए राशन के साथ 6000 रुपए की मासिक राशि प्रदान दी जानी चाहिए। पत्र में इस बात पर भी प्रकाश डाला गया है कि घरेलू कामगारों के काम की प्रकृति के लिए उन्हें कई घरों में जाना पड़ता है और कई मामलों में ऐसे लोगों के निकट संपर्क में आना जो संक्रमित हो सकते हैं। ऐसे में उनके टीकाकरण को प्राथमिकता दी जानी चाहिए। इसके अलावा यह तर्क दिया गया है कि चूंकि ये श्रमिक दैनिक आधार पर अपने काम के लिए कोलकाता जाते हैं, इसलिए उन्हें शहर में ही टीकाकरण के उपाय किए जा सकते हैं। 115 से ज़्यादा पूर्व सिविल सर्वेंट्स ने कोविड 19 की दूसरी लहर को संभालने में नाकाम सरकारी नीतियों पर गुस्सा जताते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नाम एक खुला पत्र लिखा। खत में व्यापक टीकाकरण के साथ-साथ ग्रामीण और शहरी इलाकों में टेस्टिंग ट्रेसिंग बढ़ाने की भी मांग की गई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लिखे खुले खत में कहा गया कि आपकी सरकार महत्वपूर्ण मुद्दों पर ध्यान देने के बजाय कोविड संकट के दौरान कुशल प्रबंधन के नैरेटिव को बरकरार रखने के लिए अधिक चिंतित है। यहाँ तक कि विभिन्न राज्यों में किए गए परीक्षण के प्रामाणिक आंकड़े, सकारात्मक मामलों की संख्या, अस्पताल में भर्ती व्यक्तियों की संख्या और मृत्यु दर के आंकड़े सार्वजनिक रूप से प्रसारित नहीं किए गए हैं। विभिन्न राज्यों में आवश्यक चिकित्सा सुविधाओं के पर्याप्त प्रावधान के साथ-साथ महामारी के प्रसार को नियंत्रित करने के लिए विभिन्न राज्यों में उचित उपाय करने के लिए इसके गंभीर निहितार्थ हैं।
केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज शुक्रवार यानी 21 मई को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के दो लाख उनसठ हजार पाँच सौ इक्यावन नए मामले दर्ज किए गए हैं। इसके अलावा कोरोना से आज 4,209 मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित तीन लाख संतावन हजार दो सौ पंचानवे मरीजों को ठीक किया जा चुका है और एक्टिव मामलों में एक लाख एक हजार नौ सौ तिरपन मामले कम हुए हैं। देश में कई राज्यों के हालात अभी भी नाजुक बने हुए हैं। हालांकि नए मामले कम हुए हैं, लेकिन कोरोना से अब भी रोजाना कई लोग अपनी जान गंवा रहे हैं। महाराष्ट्र में नए मामले कम हुए हैं, लेकिन 24 घंटों में नौ सौ चौरासी लोगों ने अपनी जान गंवाई है। कर्नाटक में पाँच सौ अड़तालीस, तमिलनाडु में तीन सौ संतानवे, उत्तर प्रदेश में 236 और दिल्ली में 233 लोगों ने जान गंवाई है। देश में कोरोना के मामलों की संख्या बढ़कर दो करोड़ साठ लाख इकतीस हजार नौ सौ इक्यानवे हो गई है, जिनमें से अब तक दो लाख इक्यानवे हजार तीन सौ इकतीस लोग अपनी जान गंवा चुके हैं। देश में कोरोना से पीड़ित सतासी दशमलव दो चार फीसदी यानी दो करोड़ सत्ताईस लाख बारह हजार सात सौ पैंतीस मरीजों को ठीक किया जा चुका है। इसी के साथ देश में एक्टिव मामलों की संख्या घटकर ग्यारह दशमलव छह तीन फीसदी यानी तीस लाख सत्ताईस हजार नौ सौ पच्चीस हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की उन्नीस करोड़ अठारह लाख उन्यासी हजार पाँच सौ तीन डोज दी जा चुकी है, जिनमें से चौदह लाख बयासी हजार सात सौ चौवन वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई है। और आखिर में लाखों फिलिस्तीनियों को राहत देते हुए गाजा में शुक्रवार 21 मई को सुबह 2 बजे 11 दिनों तक चले इजरायली हमले को समाप्त करते हुए युद्ध विराम लागू हुआ। इजराइल और हमास इस्लामिक जिहाद दोनों के बीच हुए समझौते पर गुरुवार को मिस्र ने मध्यस्थता दिखाई। इजराइल के कार्यवाहक प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू ने एक बयान में घोषणा की कि इजराइल की सुरक्षा कैबिनेट ने सर्वसम्मति से इसे बिना किसी शर्त के स्वीकार कर लिया है, जिसके बाद गाजावासियों ने इजराइल के हमले की समाप्ति को एक जीत के रूप में मनाया है। युद्ध विराम की घोषणा के बाद गाजा में हजारों फिलिस्तीनी जीत के संकेत और फिलिस्तीनी झंडा लहराते हुए सड़कों पर उतर आए। कई फिलिस्तीनी लोगों ने ट्विटर पर लिखा कि युद्ध विराम समझौते के लिए इजराइल का समझौता फिलिस्तीनियों की जीत और इजराइल की हार है। कब्जे वाले अन्य क्षेत्रों में भी कई विजय जुलूस निकाले गए। पूर्वी यरूशलेम में हजारों फिलिस्तीनी अल अक्सा परिसर में इकट्ठा हुए। आज के dailyroundup में बस इतना ही। न्यूज़क्लिक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही देश और दुनिया की अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो करें। न्यूज़क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।